आज गाओं की सभी महलाएं एन्सी और अन्य जाचों के लिए आंगानवारी या प्राथमिक स्वास्त केंद्र जा पहुंची हैं आए एन्म दिदी से जानते हैं कि वो सिंटु की प्रसफ पूर्व जाच में कौन-कौन सी जाच इसलिए करने वाले हैं कि आए कि आए किरन बेठी नमस्ते दिदी नमस्ते दिदी और सब कैसे सब ठीक है और सब गाम में ठीक है नम क्या हूँ आपका सिंटु कुमारी क्या बात है मासिक धनपरु को जानने की करा आसा देदी से के साथ हाँ है कितना दिन बढ़ा है एक देन महीना हो गया अच्छी बात है कि रुगा है तो अब उसका तो जाच करना होगा हमको यह है नेश्चे की टिस्टे हम ना पिसाब जाच करेंगे इस पे दो बुंद पिसाब डालें देंगे ना तो पता छलेन उसमय एक लांड रहा तो लिए गर्ट वाधा है तो वोजटीव आता है पता चलेगा कि गर्वती हां कि नहीं और पिसाब खेंव लेका इया आवा कूलो कि सब्सें ना बनने वाली Are You some up ममा बने वाली है तरह Easy देखिए दो लाइन अगर हो गया तो आप गरवती हो गया अब हम आपका पंजी करन करेंगे पंजी करन इसलिए करेंगे कि आपको जो भी सरकारी सुधा है वो आपको प्लब्ध हो जाएगी अपका नाम क्यों है पती का नाम भार पोस्ट मादुपूर ब्लॉग चैंडी और मानती महिना कब हुई थी महवारी तीन जेठ में तीन तारिख जेठ में ठीक है आपका बच्चा आपको दस तारिख को दूसरा महिना में होगा मात्र ये वंबाल सुरच्छा काड इसमें बमा और बच्चा दोनों का पूरा जनकारी भरा हुआ रहता है एक काड हम इसलिए जनकारी भरते है कि अगर हम नहीं रहें तो काड देखके ही आपका पूरा स्वास्त का क्या आपको दिक्कत है नहीं है सारा इसमें उनको पता चल जायेगा समय समय पे जब भी आये गा आपको सारा जाज करके जर्फ भरते जाएंगे लोग इसलिए काड बराता है पुरा जब भी आना है काड जरूर लेके आना है पर्थम परसफ पुर्जाज इसमें पुरा मतलब पहली वर आईएगा तो सब भराएगा फिर है परसब जाज कम से कम पानी और यहां यहीं देता है, Aubrey from today. अभी होगा जातीज जातीत और सब्सफ़ांगे. आफ जयें शबते तकाम, वोगा मीत अबका करेंगे. अब ही तो आपका बजन 45 किल्यों है पूरे गरवास्था के दोरान नौ महिने में कम से कम 10 से 12 की बजन बढ़ना चाहिए इसलिए हम बार बार बजन लेते हैं जब भी आईएगा हम आपका बजन लेगे इसलिए कि बार मतलब 10 से 12 की बढ़ जाए बजन आई अब हम आपका रक्तदाव का जाज करेंगे र Hell STEPHAN Fach sticker की जाज इसलिए लेते हैं कि गरवास्था के दोरान अगर कोई दिकत है तो उसकी पूश्था होती है बढ़ा हुआ भी है तो भी दिक्कत होती है, कम है भी तो भी दिक्कत होती है, अब ही तुम्हारा रखते दाव, नॉर्मल है, जो हम तुम्हारा M.C.P. काड पे, मार्तिस पुगबाल सुराच्छा काड पे लिख दे रहे हैं, अब हम तुम्हारा एक टेटनेस का सुई अब होगा, और मिर्तु की सम्भाब ना घाट जाए है, यहां नहीं लगाएगे सुई दर्वे जाएगे, अगर थोड़ा सा सुई जैसा चुभेगा, डर्व नहीं कहीं, ना रखाया हैं सुई, लगाएगे लगाएगे, अच्छा सुई लगाएगेगे, अधुर्या तो ल एक सब्सक्राइब है, एक तोब सब्सक्राइब है, जब भी तुम्हारा परसब होगा, जब ज़ूनकारी रहेगा अर्पटकिर है तो इसलिए उसका जाज़ करना जरूरी है, HIV और हैपेटाइटिस, जाहे होज़ बीमारी संक्रमन है, तो उसका जाच होता है, वो सब पता चल जाएगा, पिसाब के जाच एक करवाना है, प्रोटीन एबल मीन होता है, बढ़ा हुआ रहाता है, गरहवाती को परिशानी होता है डिलेवरी के समय में इसलिए खुन और पिसाब का जाज कराना जरूरी है इनके साथ कोई गार्जियर भी आये हैं तब उलाइए नमस्ते बैठिये आपकी बहु माँ बनने वाली है वान के इच्छा वैसंत आदमी चाहाई खुसी के बात है देना है दूथ देना है दूद से बना हुए समान देना है जैसे दाही पनीर या टिजिये गाए थुम गारे प्था और मा दोनु fragrance रहेगी करे मेहनत और भारे समं नहीं अउठा ने देना है क्योंकि उससे दिक्कत होगा बचा और मां दोनु को अराम करना है सा कम दिझ में निकाल के आराम कर लेंगे, रात में तो आदमी आठ्षनो बजे सो जाता है ताठ गंटा बच्चा स्वास्थ चाहिए तो आप लोग सही हो किजिएगा तो मां और बच्चा दुनों स्वास्थ हो बच्चा काड़ दियें जब भी आएगा जो लेकर आना है क्योंकि कोई भी अगर हम ना रहें कोई और डॉक्टर चाहिए इनम रहेंगे तो इसको देखके आपका सारा जानकारी इसमें से देख लेंगे कि क्या है नहीं है वो अपने हिसाब से काम करेंगे अभी तो आपका पूरा पहला जाज का भरा गया इसमें अगर दूसरा बार आप आएगा चार से छे माह के बीच में और अगर आपको पूरा घर्ववास्था के दौरान आप सही संब कोई जटिलता नहीं होगी तो कम से कम चार जाज कराना जरूरी है अगर आपको कोई दि जनकारी सारा है कब एंसी जाच कराना है कर तीटी लेना है कब इसमें क्या खाना है पीना है सारा जनकारी इसमें है तो अपना बहु जाएंगी तो घर में पढ़ेंगी अ c w mo now cnaafonaa hai a a । kaisi Simpson घंध कि向 थीखना आपीना सही सेहए सफराना तीटी ले ली एक और टीटेट भैका जो सुई भोले थे के लेना है ले ली घी आ रामकर रहीोगाना जैसे बताये थे तो इसे खानाप कर रही होना जैसे वो ले थे शारा चीज और जी लेवरी जब भी करवाना सरकारी होस्पिटल में कराना क्योंकि यहां पर डाप्टर की देख रेख में होगा और तुम्हारा तुम्हारे बच्चा का जाच भी हो जाएगा और वैसा को दिककत होगा तो फिर तुम्हारा जो भी लाव मिलेगा प्रत साहन राशियु भी मिलेगा सारा तुम्हारा सही समय पर हो गया है अब बहुत जरूरी बात बताना है जो की दवाई से कुछ सम्मन दी था यह है आयरन की गोली इसको अकसर महलाव में खून की कमी पाई जाती है इसको जो की बच्चों गर्में पल रहे बच्चों पर भी अशर करता है इसको रोज एक गोली रात में खाना है जिसे की खून की कमी दूर होता है आखिर तुम्हारे बच्चों को खून से जो रिस्ता जोड़ना है ना इसी गोली से बनेगा ठीक है खाएंगे इसे केल्सियम की गोली इसको खाने से गर्में पल रहे बच्चों की मास्क्रिक्स को बिक्सित करता है और हड़ी भी मजबूत करता है मां को भी हड़ी मजबूत करता है इस सुबह परती दिन एक गोली खाना है यो एक सवासी गोली पूरा खाना है पूरे गर्भवस्था के दौरा यह है कीड़े मारने की गोली एक गरभाती महला को दूसरा सी माही में मतलब की चार से छे महना के बीच में गोली लेना जरूरी है क्योंकि अगर पेट में कीड़ा होगा तो आपको जो भी खाईएगा खुन की कमी हो जाएगा नहीं बनने देगा खुन इसलिए एक गोली पू काड़ दिखा ना थड़ा देखो कितना अच्छा लग रहा है कि तुम बार बार आई हो समय दियो हमको जाएशी उचकरवाई हो सब सही है बजन भी बढ़ रहा है और सब ठीक है आरन की गोली भी खा रही हो तारा चीज आज हम एक जरूरी बात बताएंगे तुमको जो कि अक्षर गर्वाबस्था में परिसानी होता है उसके लिए हम तुमको कहां जाना है इसके बारे में हम बताएंगे जैसे कि योनी से खुन आने लगेगा बहने लगेगा ताब और ह अगर तेज बुखार आया तो भी जाना है लगतार उल्टी हो रहा है तो भी जाना है होस्पिटल दिखाने के लिए उसके बाद है कि अगर पैर में या पूरे सरीर में सूजन उजन है तो उसको भी और चेहरा में सूजन हो गया है तो उसको भी हलका मिना लेना है दिखाने के लिए जरूर जाना है अगर कोई दिक्कत है तो इसा बताओ कोई दिक्कत ने नहाँ ठीक है कि जैसे किया माथा मे ह 호स्पीटल के चुन से को बहुत हमें गए पिलड़ में हम अभ सब भी हया हो जाने मिलगा है ने किर दो नेพीट कर से फुरी हो जा में तो घर्व"- चलो अब तुम्हारा हम पेट का जाज करेंगे बच्चा का हर्चल देखेंगे पेट के जाज में हम देखते हैं कि बच्चा बढ़त कर रहा है और बच्चा कुसल तो है चलो उठो अब कुर्सी पे बैठो कुछ बात करेंगे करेंगे शेखेंगे लगास में जाज करेंगे लगांट करिछार घाल इतलो पामट में देखेंगे की अब तुम्हाम पेट रहा है जब आपका बच्चा और आप हो जाएगा स्वास्त रहेगा तो कुछ उपाय अपनाईगा ना परिवार नियोजन के कि दोनों बच्चा में अंतर रहे उसके लिए बहुत सा रह उपाय है जैसे कॉपर्टी हो गया लगवाईएगा तो अगर बच्चा में अंतर रहेगा दो बच्चा के बीच में तो आप ही स्वास्त रहेगा आपका बच्चा भी स्वास्त रहेगा ठीकिती बिताईगा आपको क्या अच्छा तरीका रहेगा अच्छा तो जो भी आप यूज करना चाहिएगा साब अच्छा ही रहेगा उजिसे कॉपर्टी भी लगवाना चाहते है तो बच्चा जन्म लेगा उसके तुरांत वाद भी लग सकता है, और तो फिर असको डेर शपता के बाद भी लग सकता है, तो आप सुचियेगा जो उपाई लीजेगा यहां से मुप्त में मील जाएगा. बच्चा जन लेगा उसके तुरंत बाद तुमको अस्तनपान कराना है उसमें जो गाड़ा पीला दूध होता है वो बच्चों को फून की कमी होने से बचाता है स्वास्त बर्धक उसमें पॉश्टिक का रहता है उसको पिलाना बहुत जरूरी होता है उसको बाहर करके फेकना नहीं है अब तुम्हारा चौथा जाज है आज और इसमें जाज भी करेंगे आज कोछ परसब के लिए तैयारी कैसे करना हो भी बताएंगे जो भी होस्पिटल में करवाना है उसका फोन नंबर लेके रखना है नाम जानकारी रखना है और गाड़ी एंबुलेंस सजाएगी और जो भी गाड़ी सजाएगी उसका फोन नंबर लेके रखना है और काड़ जो दिये दिये हैं उसको लेक साथ में रखना है ताहम सारा व माइस ते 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 बिए औरा मुझे ताइए तो इस तरह सिंटू दीदी का प्रसव सुरक्षित और खुशहाल रहा उनके घर में एक नन्ना बच्चा आया और उनका परिवार खुशी से खिल उठा अगर आप भी गर्भवती हैं तो आज ही अपने गाओं की आशा या एनेम दीदी से जाकर संपर्क करें और कम से कम चार महत्वपूर्ण एनसी जाच के बारे में अपने परिवार एवं सहेलियों को जरूर बताएं धन्यवाद